जिस लड़के को वीडियो बना कर बेजती थी छात्रा, पुलिस ने सिमला से पकड़ा जिसे वह लड़की कथित रूप से वीडियो सूट करके बेजा करती थी हिमाचल के डीजीपी संजय कुंडू ने इसकी जानकारी देते हुए बताया कि चन्रिगड युनिवरस्टी केस में हिमाचल परदेश पुलिस ने पंजाब पुलिस के अलुरोध पर सवेदिन सीलता दिखाते हुए आरोपी को पकड़ लिया है इस गटना को लेकर चातर चात्राओं में दिख रहे गुष्य और विरोध परदर्शन के बाद मुख्य मंत्री भगवंत मान ने रविवार को इसकी जांच के आदेश दिये वहीं पुलिस ने सुरुवाती जांच के बाद पुलिस ने आरोपी चात्राओं को पहले ही गिरपतार कर लिया था और आरोपी युवक को पकड़ने के लिए भी हिमाचल परदेश में एक टीम बेज़ दी थी पंजाब की महान निदेशक गुरुपरित देव ने इस गटना को लेकर सवांदाताओं से कहा कि आरोपी चात्रा ने अपना वीडियो युवक के साथ सांजा किया किसी और चात्रा का कोई वीडियो नहीं मिला है लेकिन विश्वी देले के अधिकारियों ने इस बात को जूठा बताया और कहा कि चात्रा वास में कई लडिकियों की वीडियो बनाए है और सोसल मेडियो पर वारल किये गए है और लडिकियों ने आतम अत्या करने की भी कोशिश की है बट मोहाली के वरिष्ट पुलिस अधिक्सक विवेक सिल सोनी ने सवान दाताओ को बताया कि कई चात्रों की वीडियो लिग करने की आफवा के बाद आधी रात को परदरसन हुआ उन्होंने कहा कि गिरपतार चात्रा का मुबाइल फॉन फुरेंशिक जाच के लिए जबत कर लिया गया है और किसी चात्रा के आतम अत्या करने की कोशिश करने का कोई मामला सामने नहीं आया है इस मामले में किसी की भी मोत नहीं हुई है उधर मुख्यमंत्री बगवन्तमान ने गड़ना की जांच के बाद आदेश दिये है और कहा कि दोशी पाई जाने वाले के साथ सत कारवाई की जाएगी इस गड़ना को लेकर राजनितिक दलों की तरफ से भी तीखी परतिकरिया आई है और दिल्ली के मुख्यमंत्री और आमादी पारटे के राष्ट्रिय सायों जग अरविंद केजरिवाल ने कहा कि बामले में सामिल लोगों को कठोरतम सजा मिलेगी केजरिवाल ने टवीट की अपिडित बेटिया हिम्मत रखे हम सब तुम्हारे साथ है उम्मीद है दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करना शेयर करना और चैनल को सब्स्क्राइब करना